भया बहर रेल दुरुगटोना नमस्कार टेवा टेल अपनाक साकतम स्तुरियत मैं प्रांचल। जल्बह बहर रेल दुरुगटोना नमस्कार टेवा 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 चल। खुन्दा मारे। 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 खुन्दा मारे खुन्दा मारे। खुन्दा मारे। खुन्दा मारे खुन्दा मारे। उद्धार विजने अन्योय गोतिल आफ कोरी से, अगनी निर्भापग बहीनियों उद्धार विजन शुनाई से, वायंकर दुर्खतोना बावे ए परजमता सल्ली सरू अधीक रेल सुना सल बातिल कोरा हुई से, या हुई से उरिस्टार अती दुर्भाई गजना क्रेल दुर या हुई आपडेद, इति हाफ दुर्भाई या प्रिहत रेल दुर्खतोना ख़बर आमी जनायी दिभर विशारी शुए, ये रेल दूर्खतोना बाही ना आइसे, अबना कर गयाधार्थे जनायीठ हूँ, उन्नेसकोर एकाखी शन और 20.21 बिहार बाखमती नुर्खतोना प्रेक्वाइब नाई नेखिता तर्यूखन आजिए अपारी नेखिता नेखिता पॉझेटा। सब्सक्राइब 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 बेड़ तोल और भी बड़ेगी लगातार आएब कि जो हिस्सी अगर हम एक पर देखें तो हम यह देखेंगे कि 1985 में फिलहाल अभी तक देश का सबसे बड़ा ट्रेन डिजस्टर हुआ था बिहार में 1985 में एक जो पैसेंजर ट्रेन ओवर क्राउड़ेट पैसेंजर ट्रेन वो साइक्लोनिक स्टॉर्म में फंद गई थी और व हवा में पट्री से उरके एक नदी के वो ट्रेन पूरा पूरी ट्रेन जो है वो डूब गए थी और उसके चलते करीब करीब 800 लोगों की मौत भी थी उसके बाद अगर हम देखें कि 1991 में यूपी में फिरोजाबाद में दो ट्रेन आमने सामने टकराई थी और उसमें करीब करीब सारे 300 से भी ज़्यादा लोगों की मौत हुई थी अभी देखना है ये जो गाईसाल की रेफरेंस आप दे रहे थे वो भी एक बहुत बड़ा ट्रेन हादसा इंडियन रेलवे के हिस्ट्री में है जिसमें करीब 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 दो सो पच्छाथी लोग की मौत हुई थी और उसमें आपने सही कहा कि बहुत सारे अखाम के लोगों की मौत हुई थी तो अभी जो लग रहा है फिलहाल देखो की औरिफा के एक केबिनेट मिनिस्टर में इस बात की पुष्टि कर दी है कि करीब करीब दो सो अठाथी लोगों की मौत हो चुकी हैं और हमारे साथियां, हमारे साथियों जो स्पोर्ट में हैं, अस्पदाल में काम कर रहें, वो लोग लगातार जो अगर उसको पकड़ के चलते हैं, तो आंकरे कुछी देर में तीन सो पार कर जाएगा, ये आशंका है, सबका ये आशंका है. अभी रेलवेस जो है, वो रिलीस अन रेस्क्यू उपरेशन्स में ज़्यादा फोकस्ट है, हमने कुछ दिर पहले देखा कि रेलवे मिनिस्टर जोकी औरिसा से है, शेनी वश्नव, उन्होंने वो हाथसा स्पल में उन्होंने पहुचा, जाजा लिया, और उन्होंने वहाँ मौजूद सारे मेडिया के सामने ये बात कहा, ये बात रखा, कि अभी जो फोकस है, वो रिलीस अन रिस्क्यू उपरेशन्स का है, उसके बाद, जैसे कोई भी ट्रेन, कोई भी पैसेंज या ट्रेन, अगर उसकी कोई एक्सिडेंट होती है, कोई हाथसा होती है, तो रेलव पाना हो गये है, हमारे पास जो जानकरी है, कुछी देर में वो भी पहुँच जाएंगे, उसके बाद ये इनक्वेरी होगी, अश्वीनी वजनव ने और भी कहा, कि और भी एक हाई लेविल इनक्वेरी सा और क्या है, वो भी चलेगी साथ हो साथ, तो ये एक हाथसा के पी उतिन चीज़ मैं बता सकता हूँ, कि डेट टोल इतना ज़्यादा क्यों है, क्यों इतना ज़्यादा डेट टोल है, पहले ये हाथसा कैसे हुआ है, अगर समझते हैं हम लोग, कि दो नंबर डाउन लाइन, दो नंबर डाउन लाइन पकर के, ये ये यश्बंदपूर हाउर सूपरफस्ट एक्सप्रेस ट्रेन चल रही थी, और वो स्टेशन पार कर रही थी, वो स्टेशन पार किया, तूरंट उसके बाद, ये जो ज़्यश्बंदपूर हाउरा सूपरफस्ट एक्सप्रेस है, उसके पीछे के चार डिब्बे पहले पटरी से उतर गई हैं, और ड् इतर भितर हो गया और वो जो आफ लाइन जो तीन नंबर लाइन वो तीन नंबर लाइन पे आकर के गिर गया उधर से बहुत जल्दी मतलब समय भी नहीं मिला किसी को कि वह क्या है क्या हो गया इतना बड़ा आवाज कैसे हो गया इतना बड़ा मतलब सब लोग कैसे हिल गया क् तेजी रफ्तार ही से करमंदल एक्सप्रेस वही से गुजर रहे थे तो क्या हुआ वो करमंदल एक्सप्रेस आकर के वह जो डिरेल्ड कोचेस थे उसमें टकराया और उसके बाद उतना बड़ा भायंकर इंपैक्ट हुआ कि हमने जो वीडियो देख रहे हैं जो वीज्वल देख रहे हैं जो वहाँ से लगातार हमें एक्स्क्लूसीब मिलने हैं हमें ये देख रहे हैं कि वो करोमंडल एक्सप्रेस की जो एंजिन है वो एकदम उर करके वहाँ पे और एक ट्रेम चार नंबर लाइन पे एक गूट स्टेम करी थी उसके उपर चर गिया उसके साथ कुछ और डिबबे जो है वो सारे डिबबे एक के बाद एक उपर चर गिया एक बाद समझ लो करोमंडल एक्सप्रेस का जो कोचिंग पोजिशनिंग है वो समझ लो करोमंडल एक्सप्रेस का एंजिन के बाद बाला जो डिबबा है वो आन्रिजाफ डिबबा था उसके बाद दो और आन्रिजाफ डिबबे थे तो हम सब जानते हैं कि जो है आम आदमी है गरीब आदमी है खात करके बंगाल से जो लोग चन्नाई और आज पास साउथ इंडिया में जो माइग्रेंड लेवर वो लोग काम करते हैं वो लोग ऐसे यह आशंका जताये गया है कि करीब करीब तीन सो से सारे तीन सो पैसेंजर आन्रिजाब्ट वो तीन कंपार्टमेंट पर सफर कर रहे थे इसी लिए डेथ टोल इतना जादा है क्योंकि सबसे बड़ा इंपक्ट जो है करोमंडल एक्सप्रेस का वही तीन डिब्बे के ऊपर सबसे ज़दा इंपक्ट हुआ है और उसके साथ सटा हुआ जो स्लीपर कोचे से एस वान एस टू एस त्री एस पॉर एस टिक यह जो चे और गिब्बे थे जो स्लीपर कोचे से हम सब जानते है कि स्लीपर कोच में वाके ही हम बोलते है कि वही डिजब कंपर्टमेंट लेकिन फिर भी हम देखते है कि अगर डिमांड ज सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप यह सुबह की अगर वीडियो देखोगे तो देखोगे कि भई सारे जो है कमपर्टमेंट जो बोगिया है जो कोचेश है इतर बितर हो गया है एक के उपर एक चर गया है तो आशंका यह है कि यह सारे जो मैंगल कोचेश है इसके अंदर और भी कुछ लोग फसे हुए अभी भी फसे हुए है या तो फिर इसके अंदर बहुत सारे dead bosses का आशंका है, तो railway अभी जो heavy duty crane जो होता है, जिसको हम बोलते है कि 140 ton heavy duty crane, वो heavy duty crane अभी यहां पे ला रहे हैं, वो crane एक के बाद एक bogey को remove करेगा, और remove करने के बाद ही पता चलेगा कि कितने लोगों की जान गई हैं, और अस्पताल में जो लोग अभी मतलब fighting with life, बहुत सारे जो लोगे करीब करीब हजार पैसेंजर्स, दो ट्रेन के हजार पैसेंजर्स, आज़ पास के बहुत सारे अस्पताल में अभी बुरती हैं सब पूरी असंखा किया जा रहा है, लेकिन और एक बात कि बहुत लोगों के जहन में ये सवाल था कि औरेसा के भीशन ट्रेन हाथसे की क्या थे बजा और आपने मिटों की संखा बढ़ते हुए जो संखा है उससे देखते हुए अनुमान क्या है कि कैसे ये दुरगतना हो सकती है लेकिन महीने के बाद महीने में ही ये दुसरा बरा रहा हाथसा है भारत में देखिए जैसे मैंने आपको बताया कि जो स्टैंडर्ड प्रोटोकल है रेलवेज का वो प्रोटोकल के हिसाब से कोई भी पैसेंजर ट्रेन अगर उसकी अगर कोई हाथसा होती है तो कमिशनर सेफटी की इन्कवारी बढ़ती है वह इन्कवारी अभी शूरू होने वा जाएगी सेफटी साउध सं रेलवेज एटबूरर इन तो खरकपूर से उनों वो कमिशनर अड़ रेलवे सेफटी वो रवाना हो गया है बस वो पहुंच जाएंगे वहां पे एंक्वारी शुरू हो जाएगी लेकिन ये हाथसा देखते हुए सामने जो तीन चार कारण सामने आ रहा है मैं एक के बाद आपको बताने का कोशिश कर हूँ वो ये है कि जिस जगा पर जिस जगा पर ये डिरेलमेंट हुई है उस जगा पे कोई फेसिंग पॉइंट नहीं थी ये फेसिंग पॉइंट चीज क्या होती है फेसिंग पॉइंट चीज ये होते हम सब जानते हैं कि जब हम रेल सफर करते हैं तो हम देखते हैं कि एक लाइन आ करके दूसरा कोई लाइन से मिल जाते हैं तो जब दो लाइने ऐसे मिलते हैं तो फेसिंग पॉइंट रहती हैं लेकिन वहाँ पे कोई फेसिंग पॉइंट ऐसी थी नहीं फेसिंग पॉइंट नहीं है तो इसके चलते हम एक चीज़ बोल सकते हैं कि सिगनल में कोई गरवर नहीं लग रहा है मैं बता रहा हूं कि इनिशियली सिगनल में कोई गरवर नहीं लग रही है लेकिन तो फिर क्या हो सकता है यह हो सकता है कि पट्री में कोई प्राब्लेम था और वो ठीक ठाक इंस्पेक्शन हो नहीं दूसरी बात क्या हो सकता है दूसरी बात यह हो सकता है कि यह आश्वंतपूर हावरा Superfast Express supports ट्रेन जो है वो ट्रेन के जो चार डिबबे पहले derailed हुई है वो चार डिबबे में से कोई भी एक डिबबा कोई भी एक डिबा उसका जो अंदर कैरेज बोलते हैं मतलब नीचे वाला जो हिस्सा है जहां पे वील रहते हैं चक्का रहते हैं काफी सारे हेवी एक्विप्मेंट रहते हैं वहां पे कुछ मेकानिकल फॉल्ट के कारण से ये डिजल्मेंट हो सकती है लेकिन ये एकदम बिल मिनिस्टर रशेनी वाजनव ने कहा कुछ दर पहले कि अभी जो है रेल्वेस की जो फोकस है वो बिलकुल रिलीफ एं रिस्क्व है और बिलकुल इनक्वारी होगी बिलकुल ये जानने का कोशिश करेंगे हम कब लो कि वही कैसे हो गिया कैसे इतने सारे लोगों की जान कैस ए तिया मोहहतर हो खेकिंग अध्या था खेकिंग अधिश्या खेकिंग नेड़ू विकर्द्या जित्या खेकिंग युद्धिया है पूर्ण आखोंका करिवा परिवा तातु को योधिक ब्रिद्धी पावा परे उति भायंको रेल दुर्गतना और प्रकिता कारून बुर्की की होबा परे यहां आमार सिनियोर एडिटोरी अपनाल को जनाले और गुतेखनी बितंग तथा आमी जिवान पर जनावले स्यस्ता करिया सु ग्राउन जिरो तामार हांगबादिक का से हांगबादिक के प्रतित तईठा आहरन करिया से केंजर रेल मंत्री असनी बवाश्न बे इतिमधी हमाग्र दुर्गतनास्थली पर्जबिक खन करिशे रेल विभागर रस्षा पतस्ता विखया होकलर होटे तेवा अलो प्रतित तो दिसे या जिस्ता दिखवाए सो हमी केंजर रेल मंत्री असनी बवाश्न बे इतियां दुर्गतनास्थली परिदेखन करा मुहर्ट तो डिस्ता अब लगे तिभीर पड़ात प्रतिक करिशे जदिया मीं हमभब होए असनी बवाश्न बे की को सिल्ट और भास्त उसली रेलवे, NDRF, HDRF और राजे सरकार सभी मिलके रेस्क्यू का ऑप्रेशन कर रहे हैं complete mobilization किया गया है इदर बालेश्वर की तरफ से उधर बुनेश्वर की तरफ से complete mobilization किया है डाटनगर से सब जगे से mobilization किया है ताकि i운कसिमम इस तरह की इस तरह की बड़ी ट्रैजडी में आक्सिमम इस तरह की बड़ी ट्रैजिडी में चितना एफर्ट लगाये जाए उतना कम होता है उन सभी परिवारों के साथ मेरी प्रातना है जिनके परिवार का मेंबर इस ट्रैजिडी में चले गए और सभी जहां पर भी बेस्ट पॉसिबल हेल्थ केर फैसिलिटी होगी चाहे कटक में अधर कहलकटा में गहीं पर भी जो बेस्ट पॉसिबल हेल्थ फैसिलिटी होगी दी जाएगी कम्पमेंसीशन का माउन कल रात में रिल्वी की तरफ से दिखलेर हो गया था एक हाई लेवल कमिटी भी ऐल्टी दिखलेर हो गयी है जो कि पूरे एक्सिञेंट में इंक्वाईरी करेगी कमिश्नर रेल सीफटी को भी पुलाये गया है वो भी inquiry करेंगे और इस problem के इस accident के root cause में जाएंगे किस कारण से ये problem होई वो पूरा का पूरा टेक्निकल से और किस पी कारण से होई हो वो समझा जाएगा मने कहा पूरी जानकारी पूरी inquiry की जाएगी complete inquiry की जाएगी detailed में high level inquiry committee already राद में कोशित कर दी गई थी कमिशनल rail safety वो भी independent inquiry करेंगे complete inquiry की जाएगी और बहुँ खोबरा से rail रूर खतनार प्रतित और अदेट आमी अपनाल को उख सुनाएथ हकिम कि दो एक हिंदे हो मोई बानी चेक पीरोट तो